नमस्कार दोस्तों, stock market investment course के नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की मैं इस वीडियो में आप लोगों को Quant investing के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, हम पिछले वीडियो में आपको value investing, contra investing, growth investing और प्रॉक्सी इन्वेस्टिंग के बारे में बता चुके हैं। इसी का यह भी पार्ट है। इस वीडियो में हम Quant investing के ऊपर बात करने वाले हैं। आखिर यह क्या होता है और किस तरीके से यहाँ पर डिसीजन लिया जाता है और कैसे Quant investing किया जाता है। वीडियो होने वाला है कमाल का, वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। चलिए इस वीडियो को करते हैं इसे स्टार्ट। मैं आपका दोस्त Mangesh Kumar और स्वागत है आप सभी लोगों का Mangesh Kumar 2.0 चैनल के एक नए वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं। और दोस्तों, यह हमारे कोर्स का इकतीसवां वीडियो है और दोस्तों एडवांस लेवल का नौवां वीडियो है। तो पिछले सारे वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं। Quant investing में इन्वेस्टर कंपनी का एनालिसिस नहीं करते हैं, बल्कि मैथ का इस्तेमाल करके उस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। अब यहाँ पर आप कहिए कि भैया ये तो बेवकूफ़ी हो गया, कंपनी का हमें एनालिसिस करना चाहिए, लेकिन हम यहाँ पर मैथ का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों ये किस तरीके से सही डिसीजन होता है इसके ऊपर भी हम बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो एक कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया जाता है, कंप्यूटर के जरिए किया जाता है, कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया जाएगा और वहाँ पर दोस्तों छः फैक्टर को रखा जाता है। सबसे पहले तो वैल्यूएशन। वैल्यूएशन का मतलब हो गया कि आखिर कंपनी, जिस भी कंपनी में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, Quant investing कर रहे हैं, तो वो कंपनी हमें महंगा तो नहीं ना मिल रही है। यहाँ पर आप प्राइस टू अर्निंग रेशियो यानी कि पी रेशियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। और पी रेशियो जो होता है यह एक नंबर होता है और नंबर को हम कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, मैथ में इस्तेमाल करते हैं। भैया सिंपल सी बात है। उसके बाद कंपनी के साइज को देखा जाएगा, कंपनी मिड कैप है, स्मॉल कैप है या लार्ज कैप है, तो यह देखा जाता है। यह भी क्या है, यह भैया एक नंबर है। अगर हम बात करें लार्ज कैप की तो बीस हज़ार करोड़ से जो बड़ी कंपनी होती है वह लार्ज कैप होती है, तो यहाँ पर भी मैथ का इस्तेमाल हो रहा है। उसके बाद देखा जाएगा लो वैल्यूटिलिटी। दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि हम ऐसे कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं जो भी Quant investing को फॉलो कर रहा है, वह ऐसे कंपनी को पकड़ते हैं जहाँ पे ज़्यादा शेयर प्राइस भी नहीं गिरना चाहिए, तो यह भी देखा जाता है। उसके बाद भैया क्वालिटी आ जाता है, क्वालिटी तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्वालिटी को हम नहीं छोड़ सकते हैं। उसके बाद भैया आ जाता है हाई यील्ड। अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, लंबे समय के लिए, तो वहाँ से हमें अच्छा रिटर्न मिलना चाहिए। उसके बाद आ जाता है लिक्विडिटी। देखिए दोस्तों, अगर हम ऐसे कंपनी में इन्वेस्ट कर देते हैं जिसका हाई वॉल्यूम नहीं रहता है तो वहाँ पर दिक्कत हो जाएगा। हाई वॉल्यूम होना चाहिए, यानी कि ज़्यादा लोग उस शेयर को खरीदे भी और बेचे भी, जिससे कि अगर आगे चल के हमें शेयर को बेचना हो तो भैया ज़्यादा परेशानी न हो। उसके बाद आ जाता है मोमेंटम, यानी कि हम जिस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं वह अच्छा पिछले कुछ समय में किया हो, अच्छा वह अपना परफॉर्मेंस दिखाया हो, वह दोस्तों देखा जाता है। यहाँ पर मैं जो सात आपको फैक्टर बताया हूँ, सातों का पहले कैलकुलेशन किया जाता है और उसके बाद किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट किया जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, हम और आप जो हम लोग रिटेल इन्वेस्टर हैं, यह हम सभी लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। यह जो बड़ी-बड़ी फंड मैनेजर होते हैं, पूरी टीम, वह लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। बड़ी-बड़ी जो कंपनियां होती है वो अपने इन्वेस्टमेंट के लिए इसका इस्तेमाल करती है और इन्वेस्ट करती है। तो बताना था अपने कोर्स में, इसलिए हम आपको यह वीडियो बना के दे दिए। तो चलिए हाल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों बाय।